हमें प्रॉब्लम क्यों होता है, उसका रूट कॉज क्या है। तो सबसे पहला तो एक समझना है कि हमारा ह्यूमन बॉडी बनाए कैसे। मुद्दा क्या है कि कोई भी चीज़ बनती है तो वो बनी कैसे, सबसे पहले तो वो देखना पड़ेगा ना। हम एक इनविजिबल डॉट से पैदा होते हैं और वो इनविजिबल डॉट जो है वो फाइव एलिमेंट से बनता है। वो फाइव एलिमेंट्स क्या है? हवा, पानी, खुराक, सनरेज और fifth element is the magnetic elements. हमारा जो अर्थ है वो खुद एक ह्यूज मैग्नेट है, उसमें से north pole and south pole magnetic frequency release होती है। पृथ्वी के पेट के अंदर 5000 किलोमीटर अंदर आउटर कोर करके एक एरिया है और वहीं से north pole south pole magnetic frequency निर्माण होती है और हमारे सराउंडिंग में सब जगह पे वो मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी मौजूद है, लेकिन उस मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी को आप आंखों से कभी देख नहीं सकते। जैसे ऑक्सीजन को आप देख नहीं सकते, वैसे आप मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी को कभी देख नहीं सकते, लेकिन आपके सराउंडिंग में वो अस्तित्व में है। अगर इसके बारे में अगर और ज़्यादा डिटेल्स में आपको जानकारी चाहिए तो आप गूगल पे डालो advance Kirlian aura photography, advance Kirlian aura photography डालोगे तो आपके सराउंडिंग में सब जगह पे मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी है। लेकिन आज वो हमें कम मात्रा में इसलिए मिल रही है क्योंकि आज आपके तीन फीट में लोहा है। कोई भी चीज़ देखो तीन फीट में लोहा है। ये छत लोहे का है, ये फ्लोरिंग लोहे की है, गाड़ी, बाइक, कार, ट्रेन, तमाम करोड़ों टन का लोहा हमारे आजू बाजू में है जो डेढ़ सौ साल पहले था ही नहीं, ना के बराबर था या था ही नहीं, ऐसा भी मान के चलो। तब ये फाइव एलिमेंट से ये हमारा जो बॉडी बना है, यानी बॉडी ब्लड सेल से बनी है अपनी, मतलब अपना जो ब्लड सेल से वो फाइव एलिमेंट्स एलिमेंट से बना है और ब्लड सेल से पूरी बॉडी बनी है अपनी। तो आपके ऑर्गन की कोई भी पार्ट लो, किससे बने? ब्लड सेल से। ये नाखून किससे बना है? ब्लड सेल से। ये स्किन किससे बनी है? ब्लड सेल से। बाल किससे बने? ब्लड सेल से। हड्डी किससे बनी है? ब्लड सेल से। तमाम शरीर के अंदर जितने भी ऑर्गन पार्ट है, सर से लेकर पैर के नाखून तक, सारे के सारे ब्लड सेल से बने हैं। और ब्लड सेल्स का प्राइमरी खुराक है, यानी प्राइमरी ब्लड सेल्स को जिंदा रहने के लिए चाहिए ऑक्सीजन। अगर किसी का 65 केजी का वजन का बॉडी है तो अगले 60 दिन तक बगैर खाने का जिंदा रह सकता है, बगैर पानी का 15 दिन जिंदा रह सकता है वर्स्ट केस में। लेकिन ऑक्सीजन के बगैर चंद सेकंड भी जीना मुश्किल है। तो ये वर्ल्ड वाइड प्रूव हो चुका है मैग्नेटिज्म। मैग्नेटिज्म के ऊपर 2000 से भी ज़्यादा बुक्स दुनिया में मौजूद है, अरबों खरबों पेज की information इंटरनेट पे मौजूद है, पूरे के पूरे पीडीएफ है। मैंने इतना सारा डेटा निकाला है इंटरनेट से कि अगर मैं आज पढ़ने शुरू करूं बगैर नहाए धोए बगैर खाना खाए, तो अगले 500 साढ़े पाँच सौ साल लग जाएगा ये मैग्नेटिज्म को समझने के लिए। लेकिन इसमें कोई समझने वाली बात नहीं है, टाइम टेस्टेड प्रूवन कंसेप्ट है। मैग्नेट का कंक्लूजन एक ही है, magnet improve your blood circulation and by default enhance your oxygen level. यार ये नेचुरल मैग्नेट की बात करो, मैग्नेट कई कई किस्म के होते हैं, लेकिन आमतौर पे मैं जो मैग्नेट की बात कर रहा हूं आपको, मैं नेचुरल मैग्नेट की बात कर रहा हूं। अभी तक आप लोग जो देखते आए वो artificially electrically charge industrial grade का मैग्नेट है, ये है नेचुरल मैग्नेट।
This is a highly polarized natural neodymium, very spacious rare earth, nano and biotechnology biomagnet. Okay, तो ये हमारे शरीर को कभी भी हार्म नहीं करता, इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। सिर्फ तीन लोगों ने इसको यूज नहीं करना है, जो लेडी प्रेग्नेंट है उसको यूज नहीं करना है, जो बंदे के छाती के अंदर पेस मेकर नाम की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उसको यूज नहीं करना है, और जिसके पास इलेक्ट्रॉनिक इंसुलिन पंप है उसने उसको यूज नहीं करना है, क्योंकि मैग्नेट इलेक्ट्रॉनिक चीजों को बंद करता है। और इलेक्ट्रॉनिक चीजें इस मैग्नेट से दूर रखना है, क्योंकि ये बहुत पावरफुल मैग्नेट है। इतना छोटा magnet is equal to ordinary hundred K G magnet. ये बॉडी के अंदर ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करता है। ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव करने से आपके शरीर में ऑक्सीजन की प्रपोर्शन बढ़ती है, ऑक्सीजन का प्रमाण बढ़ता है। जैसे आपने नाक से सांस ली, लेफ्ट और राइट में दो हमारे लंग्स है, यानी 600 600 एमएल के ऑक्सीजन के सिलेंडर है। आप अपने नाक से सांस ली, लेकिन वो लंग्स में ही मौजूद है ऑक्सीजन। आगे जिस रफ्तार से उसको बढ़ना चाहिए, जिस स्पीड से उसको पूरे बॉडी के अंदर टॉप टू बॉटम जाना चाहिए, एक एक ऑर्गन पार्ट के पास, एक एक ब्लड सेल्स के पास उस ऑक्सीजन को जाना चाहिए, वो जा नहीं पाता। तो मैग्नेट क्या करता है, हमारे आयरन के साथ अट्रैक्ट होता है। हमारे पूरे शरीर के अंदर चार ग्राम मैग्नेट, चार ग्राम आयरन होता है, और वो आयरन का ही रोल होता है ब्लड सेल्स के अंदर ऑक्सीजन को पेनिट्रेट करना, यानी ब्लड सेल्स के अंदर ऑक्सीजन को ट्रांसमिट करने का काम हमारे शरीर का आयरन नाम का कंपोनेंट करता है। अगर आयरन नाम के कंपोनेंट को अगर हमारे शरीर में से निकाल दिया जाए तो मैक्सिमम 50 सेकंड से ज्यादा भी इस धरती पे जिंदा नहीं रह सकते। तो सदियों से मैग्नेट आयरन के ऊपर इंपैक्ट करता है, आयरन को इन्फ्लुएंस करता है, और मैग्नेट आयरन को इन्फ्लुएंस करता है। दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं, दोनों एक दूसरे के ऊपर असर करते हैं, और दुनिया में दोनों ही एक दूसरे के ऊपर असर करते हैं। तो हो क्या रहा है, आज हमारे तीन फीट का जो लोहा है, उस हमारी पृथ्वी की जो नेचुरल मैग्नेटिक पावर जो आप उसको देख नहीं सकते, उसको अपनी ओर खींचता है, जिससे आपको जो सौ प्रतिशत मैग्नेटिक पावर कुदरत ने दी है, वो लोहा अपने पास खींचने के कारण हमें 25 से 30 परसेंट, चालीस परसेंट कम मात्रा में वो पृथ्वी की मैग्नेटिक पावर मिलती है, जिससे क्या होता है, हमारे हार्ट को पंपिंग करने के लिए जो पृथ्वी की मैग्नेटिक पावर चाहिए वो कम मात्रा में मिलता है। मैं आपको इतना ही बता दूं, हमारा हार्ट हमारे पूरे शरीर में दो ही चीज सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर वही वो है तो ही शरीर जिंदा है। पहला है हार्ट और दूसरा है ब्रेन। ये दोनों सेंसिटिव। अगर हार्ट ने काम करना बंद कर दिया पूरी बॉडी खत्म हो जाती है, और ब्रेन ने काम करना बंद कर दिया पूरी बॉडी खत्म हो जाती है। और पूरे शरीर के अंदर ये दो ही इंपॉर्टेंट और बड़ी ही नाजुक पार्ट है। और हमारा ब्रेन और हमारा heart directly earth magnetic frequency के साथ कनेक्ट है। जब आप क्लीन ओरा फोटोग्राफी देखोगे तो उसमें क्लियर हो जाएगा। तो हमारा हार्ट पंपिंग करने के लिए पृथ्वी की नेचुरल मैग्नेटिक पावर लेता है। वैसे हमारे शरीर के अंदर 50 लाख से भी ज्यादा होल्स है, यानी पोर्स, उसको हिंदी में बोलते हैं ह्यूमन पोर्स। आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं। और वो सारा मतलब सर से लेकर पैर के तलवे तक सारे होल्स है हमारे। और हमारा बॉडी सराउंडिंग में पृथ्वी की मैग्नेटिक पावर को हमेशा खींचता रहता है। और हमारी जो पेट की नाभि है, उस नाभि के जरिए पूरे शरीर के अंदर उस मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी को पास ऑन करता है और उस मैग्नेटिक फ्रीक्वेंसी के को हमारा जो आयरन है वो अट्रैक्ट होके हम जो नाक से सांस लेते हैं जो लंग्स में है उसको वो एब्सॉर्ब करता है, ऑक्सीजन को एब्सॉर्ब करता है और हमारी ब्लड सेल्स के अंदर उसको ट्रांसमिट करता है। दुनिया की हर एक बीमारी ब्लड सेल्स के थ्रू ही पूरे शरीर के अंदर फैलती है या उस पर्टिकुलर उस ऑर्गन पार्ट को डैमेज करती है। समझ लो किडनी का कोई प्रॉब्लम है तो ये है कि उस किडनी के ऑर्गन पार्ट को प्रॉपर प्रपोर्शन में ब्लड नहीं मिला, यानी वहां के ब्लड सेल्स को ब्लड नहीं मिला। कैंसर कहां पे डेवलप होता है? ब्लड सेल्स के अंदर। दुनिया की हर चीज ब्लड सेल्स के अंदर डेवलप होती है। इवन अभी कोरोना ने इतना जबरदस्त पूरी दुनिया को फटका दिया, कोरोना कहां पर पैदा हुआ? ब्लड सेल्स के अंदर। अभी वो ब्लड सेल्स के अंदर पैदा इसलिए होता है क्योंकि हमारे ब्लड सेल्स को जितने प्रपोर्शन में नेचुरल ऑक्सीजन चाहिए वो मिलता नहीं, और नहीं मिलने के कारण वो ब्लड सेल्स कमजोर पड़ जाता है। जब वो कमजोर पड़ जाता है ना तो वो दोस्त को पहचान सकता है ना वो दुश्मन को पहचान सकता है, तो उसके जरिए वो बीमारी आपके ब्लड सेल्स में एंटर होती है और पूरे शरीर में मल्टीप्लाई होकर फैलना शुरू हो जाती है, तब जाके आप बीमार पड़ जाते हो, अलग अलग टाइप की आपको बीमारियां होती है। तो हजार बात की एक बात, ब्लड सेल्स को प्रॉपर प्रोपोर्शन में ऑक्सीजन मिल गया तो दुश्मन को पहचान के उधर ही खत्म कर देगा। तो ज्यादा ये जितनी भी दुनिया भर में जो मेडिकल स्टोर्स खुली है वो उनमें की दवाइयां हमारी डेफिशिएंसी है ही नहीं। हमें हमारे शरीर को सिर्फ पांच ही चीजें चाहिए, हवा, पानी, खुराक, सनरेज, मैग्नेटिक पावर। छठवां कौन सा चीज चाहिए मुझे बताओ? करोड़ों साल से वही चाहिए था, अगले करोड़ों साल भी बॉडी को जिंदा रखने के लिए, शरीर को जिंदा रखने के लिए वही चीजें चाहिए। सब कुछ मिला, पानी नहीं मिला जिंदा रह सकते हो, सब कुछ मिला, हवा नहीं मिला जिंदा रह सकते हो, सब कुछ मिला, खाना नहीं मिला जिंदा रह सकते हो, सब कुछ मिला, सन की रेज ही नहीं मिल रही जिंदा रह सकते हो। और हमारे शरीर को ब्लड सर्कुलेशन करने के लिए पांचवी चीज जो चाहिए, पृथ्वी की मैग्नेटिक पावर। पृथ्वी की अगर मैग्नेटिक पावर प्रॉपर प्रपोर्शन में मिलेगा तो हमारा blood circulation top to bottom pull and push होता रहेगा, जस्ट लाइक अ साइकिल की चेन। और पूरे शरीर के अंदर each and every organ part को, each and every blood cells को प्रॉपर प्रपोर्शन में ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा और जो हमारे बॉडी के अंदर जो वेस्ट टॉक्सिन होता है उस टॉक्सिन को भी बाहर निकालने में ये ब्लड सर्कुलेट सर्कुलेशन सिस्टम काम करता है। आपने अच्छे से अच्छा डाइट लिया, अगर आपकी सर्कुलेटरी सिस्टम खराब है तो each and every organ part तक, each and every blood cells तक वो, वो जाएगा नहीं। आपका जो न्यूट्रिशियस होता है वो each and every organ part of blood cells तक जाएगा नहीं, दो ढाई घंटे के बाद टॉयलेट में फ्लश हो जाएगा। तो आप जो भी डाइट लेते हो वो आपको each and every organ part तक जाने के लिए वो काम करता है। Then oxygenated blood को पूरे बॉडी के अंदर फैलाने का वो काम करता है, राइट। तो इस तरीके से ये मैग्नेट काम करता है। और magnet is a proven science, magnet is a proven science, it's a time tested science. और पिछले 16 सालों से हम मैग्नेटिज्म के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं। इस पर्टिकुलर मैग्नेटिक कंसेप्ट के ऊपर मैं अगले 24 घंटा नॉन स्टॉप विथ एविडेंस बात कर सकता हूं। इतना मैंने इसके ऊपर रिसर्च और स्टडी किया है, मैं लाखों लोगों को मिल चुका हूं और यही टेबल, यही छत, यहीं पर हम अलग अलग लोगों के साथ कंसल्टेंसी करते हैं। मैग्नेटिज्म नेचुरल है, मैग्नेट कभी भी साइड इफेक्ट नहीं करता है। तो हजार बात की एक बात, आपके शरीर में कोई भी प्रॉब्लम अगर है तो ब्लड सर्कुलेशन ऑक्सीजन लेवल की डेफिशिएंसी की वजह से वो प्रॉब्लम आपके शरीर में डेवलप हुआ है। इसके ऊपर मैंने एक पंच लाइन बनाई है, 99.99% causes of the disease and disorder only due to lack of blood circulation और ऑक्सीजन लेवल। मतलब एक ही बात है, आपके शरीर में कोई भी अगर प्रॉब्लम है तो ऑक्सीजन और ब्लड सर्कुलेशन की डेफिशिएंसी के कारण ही वो प्रॉब्लम आपके शरीर में, क्योंकि पूरा का पूरा शरीर ब्लड सेल से बना है और ब्लड सेल्स का प्राइमरी खुराक है ऑक्सीजन, उसको उसको ऑक्सीजन दे दो आपकी बॉडी ठीक हो जाएगी। या धीरे धीरे ये कोई जादू की छड़ी नहीं कि आप मैग्नेट के इन्फ्लुएंस में आ गए तो दूसरे दिन भागना चालू करोगे। ये टाइम लगता है, पर्सन टू पर्सन डिफर करता है और सौ में पांच टका लोगों को हो सकता है रिजल्ट नहीं भी मिलेंगे कि उसने बॉडी के ऑलरेडी चिथड़े उड़ा दिए। तो हमारा ये अल्टरनेटिव नेचुरल थेरेपी का ये product है जिसमें आप आपकी डॉक्टर की ट्रीटमेंट चालू रखो, डॉक्टर की दवाइयां चालू रखो, डॉक्टर ने दिया हुआ डाइट आप लेते रहो, आपकी एक्सरसाइज आप करते रहो, सब कुछ करते रहो और इसको एज अ अल्टरनेट इस मैग्नेटिक जो हमारी प्रोडक्ट्स है, मैग्नेटिक बायोमैग्नेटिक product है, उसको आप अल्टरनेट यूज करो। मैग्नेट अपना काम करेगा, आप अपना काम करते रहिए, आपको हेल्प मिलेगा, बॉडी के ब्लड सेल्स को रिपेयर करने में हेल्प मिलेगा। आप मैग्नेटिक पानी पियो, उस बायोमैग्नेटिक mattress पे सो जाओ और जो हमारे ब्रेसलेट्स और तमाम बहुत सारी प्रोडक्ट्स हमारी है उसके उसको आप यूज करो। अगर आपको आपके प्रॉब्लम से बाहर आना है तो उसको एज अल्टरनेट करके इसको यूज करना चालू करो। जब तक आप आपके बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन और ऑक्सीजन लेवल ठीक नहीं करोगे, आप उल्टा लटक के डिस्को करो या दांडिया करो, कभी भी आपका प्रॉब्लम नहीं जाएगा, मतलब नहीं जाएगा। शरीर में ऑक्सीजन बढ़ाओ, ओके। आप कोई भी क्रिटिकल हालत में जब पेशेंट हॉस्पिटल में जाता है तो डॉक्टर क्या करता है, सबसे पहले उसके नाक को ऑक्सीजन लगाता है। तो घुमा फिरा के बात ऑक्सीजन की है, प्राणवायु की बात चल रही है यहां पर। तो मैग्नेट एक ही काम करता है, इसके ऊपर मैं हजारों आपको एविडेंस दे सकता हूं। Magnet improve your blood circulation and by default enhance your oxygen level. जैसे हमारी पृथ्वी एक मैग्नेट है, अब मैं आपको ये ऑक्सीजन क्या होता है और हमारे मैग्नेट का ब्लड सर्कुलेशन का ऑक्सीजन का कनेक्शन क्या हुआ समझाना चाहता हूं। हमने नाक से लिया ऑक्सीजन क्या लंग्स में गया, अब वो लंग्स में स्टोर्ड है और जिस स्पीड से उसको फैलना चाहिए फैलता नहीं। तो मैग्नेट क्या करता है, हमारे बॉडी के आयरन नाम के कंपोनेंट को अट्रैक्ट करता है और उसको भाग, उसको लेकर वो दौड़ना शुरू कर देता है। मान के चलो ये आयरन है, आगे का ये आयरन, ये क्या करता है, पीछे ये ऐसे मैग्नेट है और ये पीछे आयरन को लेकर भागना शुरू कर देता है। ये ब्लैक कलर का आप आयरन समझो। तो इसने क्या किया, मैग्नेट ने क्या किया, आयरन को लेकर भागा, भागा तो क्या हुआ, एक वैक्यूम क्रिएट हुआ था। क्या क्रिएट हुआ, एक वैक्यूम। मान के चलो ये पानी की बॉटल है और ये पानी मैंने पी लिया, तो इसमें क्या हुआ, अभी 70% पानी है, बाकी 30% क्या है, ऑक्सीजन। मतलब साइंस क्या कहता है, जहां पर एम्प्टी स्पेस है, जहां पर खाली जगह है, वहां पर within a nano second oxygen पहुंच जाता है। अभी नैनो सेकंड मतलब एक सेकंड का करोड़वां हिस्सा। तो अभी क्या हुआ, आयरन ने मैग्नेट को लेके, मैग्नेट ने आयरन को लेके आगे भागा तो पीछे एक वैक्यूम क्रिएट हुआ। तो हमारे लंग्स के अंदर जो स्टोर्ड ऑक्सीजन है वो वहां पर पहुंच जाता है विद इन नैनो सेकंड। तो आपके बॉडी के अंदर है ना ऑक्सीजन का प्रमाण बढ़ता है। हमारे शरीर के अंदर 72,000 ब्लड वेसल्स है, उसकी लंबाई तकरीबन 1 लाख किलोमीटर है। तो उस पूरी ब्लड वेसल्स के अंदर ऑक्सीजन फुल हो जाता है और ब्लड सेल्स को हेल्दी रहने के लिए तो ऑक्सीजन ही चाहिए। ब्लड सेल्स हेल्दी तो body healthy, blood cells unhealthy तो body unhealthy, blood cell dead तो बॉडी डेड। तो एक ही बात कॉमन सेंस की बात समझो, अपने शरीर को बर्बाद करके डॉक्टर के पास जाने में कोई अकलमंदी नहीं। डॉक्टर का, दुनिया के कोई भी डॉक्टर का रोल आपकी बॉडी बर्बाद होने के बाद ही शुरू होता है। जैसे कोई भी वकील का रोल कब शुरू होता है, जब जब तुम मारामारी वगैरह करके जाओगे, कुछ तो डिस्प्यूट क्रिएट करोगे, तब वकील का रोल चालू होता है ना। वैसे डॉक्टर का रोल भी तभी चालू होता है। तो अपने शरीर को बर्बाद करके डॉक्टर के पास जाके फिर लाखों रुपए खर्च करके परिवार को परेशानी में करना, समाज को परेशानी डालने से अच्छा है आपको एक बात तो समझ में आ गई ना कि ब्लड सेल्स को चाहिए ऑक्सीजन, ऑक्सीजन प्रॉपर प्रोपोर्शन में मिलेगा वो हेल्दी रहेगा। और आज के दिन में वो कभी भी नहीं मिल पाएगा क्योंकि आज हमारे 3 फीट में लोहा है और आगे आने वाले 15 साल में और ये हजारों करोड़ों गुना बढ़ेगा, रेडिएशन बढ़ेगा, स्ट्रेस बढ़ेगा, एनवायरनमेंट में प्रॉब्लम आएगा, केमिकल टॉक्सिन बढ़ेगा। इसका सबका असर हमारे शरीर के ऊपर पड़ता है। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम डिस्टर्ब हो जाती है, जिसके कारण हम जो हवा के जरिए, पानी के जरिए, खाने के जरिए जो केमिकल हमारे बॉडी में जाता है वो भी अंदर ही सड़ रहा है। तो उसको बाहर निकालने के लिए ये मैग्नेटिक product यूज करना, ज्यादा यहां पर अपने को कॉमन सेंस यूज नहीं करना है। हाँ, जितना स्टडी करना उतना स्टडी करो, लेकिन ज्यादा एनालिसिस करने की जरूरत नहीं। मैंने बोला इसके ऊपर करोड़ों पेज की डिटेल्स है, ज्यादा एनालिसिस करने से पैरालिसिस होता है। मुद्दे की बात समझो कि हमारी अर्थ मैग्नेट क्यों है और हमारे शरीर में आयरन क्यों है। अच्छा अच्छा गूगल में जाके आप वर्ड डालोगे दुनिया की बीमारी, कोई भी बीमारी क्यों होती है, आपको दो ही रिप्लाई देगा Google, one is anaemia and second is a hypoxia. अभी आपको तो मालूम है जो भी साइंस का बंदा है, हमारे शरीर के each and every blood cells को ऑक्सीजन ट्रांसमिट करने का काम, ऑक्सीजन को कैरी करने का काम, ऑक्सीजन को एब्सॉर्ब करने का काम कौन करता है? आयरन। और मैं आपको ब्लड सेल्स का डेफिनेशन बताता हूं। पूरी बॉडी ब्लड सेल्स से बनी है। ब्लड सेल्स के अंदर, ब्लड सेल्स के अंदर होता है हीमोग्लोबिन प्रोटीन, हीमोग्लोबिन प्रोटीन के अंदर होता है आयरन, और आयरन क्या करता है? ऑक्सीजन को खींचता है। तो ऑक्सीजन जब आएगा तभी तो खींचेगा ना, तो ये ऑक्सीजन बढ़ाने में मैग्नेट हेल्प करता है। तो इसको प्रॉपर तरीके से आप स्टडी करो, समझो, आप इत्मीनान से समझो। अरे कोई जादू की छड़ी भी नहीं है कि दो चार दिन में हो गया। किसी किसी को एक घंटे में भी रिस्पॉन्स मिलेगा, किसी को दस दिन भी लगेगा, किसी को दस महीना में लगेगा, डिपेंड्स करता है। तो इस तरह से ये मैग्नेट काम करता है। हमारी e Biotorium जो कंपनी है, e Biotorium network private limited, ये कभी भी किसी हमारी जो मैग्नेटिक product इसका कोई वारंटी गारंटी क्लेम कभी नहीं करती। लेकिन मैग्नेट तो within a fraction of second हमारे बॉडी पे इन्फ्लुएंस करता है, मतलब करता है, और हमारा बॉडी भी मैग्नेट को रिस्पॉन्ड करता है। तो डिपेंड है कि आपका बॉडी कैसा रिस्पॉन्ड करता है। दवा अच्छी है, डॉक्टर अच्छे है, हॉस्पिटल अच्छे, फिर भी पेशेंट बचता नहीं, इसका मतलब डॉक्टर खराब है, हॉस्पिटल खराब है, दवा खराब है, ऐसा नहीं होता है।
आपका बॉडी कितना रिस्पॉन्ड करता है ना, उसके ऊपर आपका बॉडी का रिकवरी डिपेंड करता है। तो ये मैग्नेटिक product यूज करो, क्योंकि आप जब सोते हो तो आपका 95% रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस वर्क नींद में होता है, इसलिए आप magnetic mattress पे सो जाओ। जब जब आप पानी पियोगे कोशिश करो 90% मैग्नेटिक पानी पीने की, हाथ में ब्रेसलेट बांध के रखो और तमाम अलग अलग प्रोडक्ट्स हमारे उसको यूज करो, क्योंकि हम कमाते किसके लिए? हमारे शरीर के लिए। हम गाड़ी किसके लिए खरीदते? हमारे शरीर की खुशी के लिए। हम घर किसके लिए खरीदते? हमारे शरीर के लिए। तो ये सब चीजें जब हमको, हम हमारे शरीर के लिए काम करते तो उस शरीर के लिए एक दो, कुछ शत हजार रुपए खर्च करने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि एक बार अगर कुछ हो गया तो लाखों करोड़ों खर्चा करने के बाद भी वो शरीर वापस से बनता नहीं। यही तो बदकिस्मती है, आ, इंसान अपने शरीर से पैसा कमाता है, फिर उसी शरीर को कमाने के लिए दोबारा पैसा लगा देता है। तो ये मैग्नेटिक product को आप डीप में जाकर समझो, आज ये पूरी दुनिया की जरूरत है। अगर पूरी दुनिया में 800 करोड़ लोग अगर है तो 800 के 800 करोड़ लोगों को ये product की जरूरत है। एक छोटा बच्चा भी इसको यूज करता है, एक बॉर्न बेबी भी यूज कर सकता है, मैग्नेट कभी साइड इफेक्ट नहीं करता, और 125 साल का बुजुर्ग भी इसको यूज कर सकता है। तो ये मैग्नेटिक product लेना है। Magnet improves your blood circulation, bio magnet, not a magnet, bio magnet, कभी भी बायो नेचुरल मैग्नेट, ये नेचुरल मैग्नेट कभी साइड इफेक्ट नहीं करता। ये बायोमैग्नेटिक प्रोडक्ट्स आप यूज करो, वो मैग्नेट अब हमारे बॉडी पे काम करता है, उसके बहुत सारे डेमोन्स्ट्रेशन हम दिखाते हैं। एक तो छोटा पानी का बूंद डाल के भी हम लोग demo करते हैं, तो ये इमीडिएटली आपको सिग्नल देता है, एक इंडिकेशन देता है कि आपके बॉडी के अंदर क्या कमियां खामियां है, और वही कमियां खामियां आगे जाके आपके शरीर में मल्टीपल बीमारियां लेकर आता है। ये हाई बीपी, डायबिटीज, ये क्या चीज है? ये आपको आज नहीं है, वो 5 साल पहले शुरू हुआ, तब जाके आज इंडिकेट हुआ है। डायबिटीज मीठा खाने से नहीं होता, डायबिटीज आपके शरीर में ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है। आप कुछ भी खाते हो, वो है कार्बोहाइड्रेट खाना हम खाते हैं, आप वेज खाओ, नॉन वेज खाओ, फ्रूट खाओ, दो ढाई घंटे के बाद उसका कन्वर्जन फैटी एसिड और ग्लूकोज में होता है। और यहाँ पर इंसुलिन भी बनता है हमारे बॉडी, यहाँ पे ग्लूकोज बनता है, यहाँ पर इंसुलिन बनता है। इंसुलिन का काम होता है ग्लूकोज को न्यूट्रलाइज करना, बैलेंस करना। लेकिन इंसुलिन ग्लूकोज को तभी बैलेंस करेगा, तभी न्यूट्रलाइज करेगा जब आपके शरीर में डिजॉल्व ऑक्सीजन भरपूर प्रमाण में हो, प्रॉपर प्रपोर्शन में हो। और ये जो बायोमैग्नेट है आपके शरीर के अंदर डिजॉल्व ऑक्सीजन का प्रपोर्शन बढ़ाने में हेल्प करता है। अगर ये डिजॉल्व ऑक्सीजन का प्रपोर्शन बढ़ा तो इंसुलिन क्या करेगा, उस ग्लूकोज को जला देगा, या जो फैटी एसिड बढ़ा है उसको जला देगा। फैटी एसिड नहीं जला तो आपका फैट बढ़ता जाएगा, ग्लूकोज अगर नहीं जला तो आपके शरीर में शुगर बढ़ती जाएगी। तो इसमें करना क्या है, ऑक्सीजन को बढ़ाना है। अच्छा, दुनिया के किसी भी मेडिकल स्टोर में, दुनिया के किसी भी मेडिकल स्टोर में ऑक्सीजन बढ़ाने की कोई दवा नहीं है, अगले 200 साल आएगी भी नहीं, पॉसिबिलिटीज नहीं है। तो इसका एक ही काम है, बायोमैग्नेट्स को यूज करो, ये काम अपना करता जाएगा। तो दुनिया की तमाम बीमारियां ब्लड सर्कुलेशन डिस्टर्ब होने, आपके शरीर में अगर पेन है, अगर मेरे हाथ में पेन है तो उसका एक ही कारण उस एरिया में प्रॉपर प्रोपोर्शन में ब्लड सर्कुलेशन नहीं हो रहा है। आपके शरीर के अंदर कहीं पे भी पेन है तो वहां पर प्रॉपर ऑक्सीजनेटेड ब्लड नहीं जा रहा है, सर्कुलेटरी सिस्टम खराब है और उसके कारण वहां पर कार्बन डाइऑक्साइड की प्रपोर्शन ज्यादा है, और जहां पर कार्बन डाइऑक्साइड की प्रपोर्शन ज्यादा होती है आपका बॉडी पेन करना शुरू करता है। तो ये मैग्नेटिक पानी पियो, ये मैग्नेट के mattress पे सो जाओ और तमाम product, तो ये काम करना शुरू करेगा। और मैग्नेटिज्म के ऊपर आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा, मेरे पास बहुत सारा नॉलेज है, मैं आपको देता हूं, उसको प्रॉपर स्टडी करो, फिर आपको अच्छा लगे, आपका मन बोले तो आप उसको लो, बाकी तो इसका ज़्यादा एनालिसिस करने से पैरालिसिस होगा, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि 16 साल से हम दे रहे, रोज के लाखों प्रोडक्ट्स हम लोगों को दे रहे। तो ये product आज ईच एंड एवरी पर्सन की जरूरत है, आपको यूज करना है, आपके फैमिली के अंदर जितने लोग हैं सबको यूज करना है। आप जैसे सोते वैसे सो, उसके लिए कोई अलग टेक्नोलॉजी यूज नहीं करना है। सर नीचे, मुंडी नीचे, जिधर जैसा करना है वैसा करो, पानी पीते रहो और एक मैग्नेट अपना काम करेगा, आप अपना काम करते रहो। ये दुनिया की जरूरत है, ये एडवांस लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की मैग्नेट है जिसको नासा के साइंटिस्ट भी यूज करते हैं, उनके स्पेस शटल के अंदर, उनके कपड़ों के अंदर, उनके जूतों के अंदर। तो ये एडवांस है, अभी तक लोगों को मालूम नहीं है। तो इस मैग्नेटिज्म की यूज करो। और आखिरी जाते जाते मैं ये बता देता हूं कि शरीर के अंदर सारी की सारी बीमारियां blood circulation, oxygen level disturb होने से आपके शरीर में डेवलप होती है, और मैग्नेट आपके शरीर के अंदर blood circulation, oxygen level improve करता है, तो आपकी सारी सारी की प्रॉब्लम को वो धीरे धीरे करके रिवर्स करने में हेल्प करेगा। मैग्नेट हेल्प करता ही करता है, हो सकता है सौ में से दो पांच लोगों को नहीं भी करेगा, लेकिन मैग्नेटिक product बहुत जबरदस्त असर करता है। तभी तो हम 16 साल से एक ही जगह पे बैठ के पूरी दुनिया को ये product मैन्युफैक्चरिंग करके सप्लाई करने की एबिलिटी रखते। तो बायोमैग्नेटिज्म के बारे में आज के दिन इतना ही। Thank you very much.